हेलो बच्चों, कैसे आप सब लोग। आज का जो Video है बहुत ही यूजफुल होने वाला है उन बच्चों के लिए जो क्या है CS Course के बारे में कंप्लीट जानकारी लेना चाहते हैं। Step by step A to Z complete information लेना चाहते हैं, बिल्कुल अपडेटेड इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं, जानना चाहते हैं CS Course के बारे में पहले स्टेप से लेकर लास्ट स्टेप तक, उन बच्चों के लिए ये Video बहुत ही यूजफुल होने वाला है। थोड़ी सी लेंथी जरूर हो सकती है बच्चों Video, बट एंड तक जरूर देखिएगा क्योंकि इसमें आपको सभी क्वेरीज के आपके आंसर मिल जाएंगे। कितनी फीस होती है, क्या रजिस्ट्रेशन का प्रोसीजर है, किस तरीके से आपको सब्जेक्ट्स होते हैं, पासिंग क्राइटेरिया क्या होता है, कहाँ पे आपको फीस की एग्जाम्पशन मिल सकती है, ठीक है, सिलेबस क्या है, उनका एग्जाम मोड ऑफ एग्जाम क्या होता है, किस तरीके से पेपर आते हैं, सब्जेक्टिव आते हैं, कौन-कौन से ऑब्जेक्टिव आते हैं, सब कुछ ए टू जेड इसी Video में आपको एक ही Video में मिलने वाला है बच्चों। तो मेरा नाम है बच्चों C S C S Sandeep Arora और इस Video में बात करने वाले हैं CS Course के बारे में, ठीक है। कंप्लीट तक बच्चों Video देखिएगा, एंड तक Video देखिएगा, बहुत ही आपको यहाँ पर इंफॉर्मेशन कंप्लीट मिलने वाली है। तो चलिए बच्चों, सबसे पहले हम बात करेंगे CS Course कंडक्ट कौन करवाता है। CS Course बच्चों हमारी institute of company secretaries of India conduct करवाती है, जो क्या है, जो क्या है रेगुलेटेड बाय किसके द्वारा है, MCA, ministry of corporate affair, ठीक है, which is regulated by the ministry of corporate affair. उसके बाद बच्चों हम बात करते हैं कि हमारे CS Course में Stages कौन-कौन से होते हैं। CS Course में Stages कौन-कौन से होते हैं, मतलब तीन Stages होते हैं, तीन लेवल्स होते हैं। सी एस डबल ई टी पहला स्टेज, दूसरा स्टेज होता है एग्जीक्यूटिव और तीसरा लास्ट स्टेज होता है CS professional. CS professional complete करने के बाद आप कह सकते हो Company Secretary आप बन गए, ठीक है। अब उसके बाद अगर हम बात करें जो Stages हैं C S double E T, C S executive और CS प्रोफेशनल। अब इसमें सबसे पहले अगर हम बात करें जो सी एस डबल ई टी के लिए Eligibility क्या है अपीयर होने के लिए एग्जाम में। अब देखिए एक्चुअल में तो आप टेंथ के बाद ही, टेंथ के बाद ही, दसवीं पास करने के बाद ही आप क्या है रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। A student after tenth may join C S double T course but he may appear in the C S double T exam only if, only if after appearing in the plus two exam. अगर इस वाले के सेशन के 21 मार्च वाले सेशन को छोड़ दीजिए, नॉर्मली आपका यही बनता है, ठीक है। तो जब आप प्लस टू एग्जाम में अपीयर हो जाएंगे उसके बाद आप सी एस डबल टी में बैठने के लायक हो सकते हैं। मान लीजिए जो बच्चे मार्च 2022 में, मार्च 2022 में प्लस टू के लिए एलिजिबल अपीयर होने वाले हैं, मार्च 2022 में अपीयर होने वाले हैं, वो बच्चे अभी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं सी एस डबल टी के लिए। सी एस डबल टी के लिए अभी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, बट उनके एग्जाम जो है वो कौन सी अटेम्प्ट के लिए एलिजिबल है, मई 2022 के लिए एलिजिबल है। तो याद रखिएगा मई 22 एग्जाम के लिए आप एलिजिबल हो, ठीक है। तो पहला हो गया जी Eligibility क्या है, टेंथ के बाद ही आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, बट आप दसवीं में, दसवीं में आपके क्या है, दसवीं आप क्लियर कर चुके हो, प्लस आप प्लस टू में क्या है अपीयर होने वाले हो या अपीयरिंग हो, ठीक है। रजिस्ट्रेशन अभी करवा सकते हो, एग्जाम तो आपके तभी होंगे जब आप क्या है प्लस टू में अपीयर हो चुके होंगे, ठीक है जी।
अब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है, student from all streams, student किसी भी स्ट्रीम से हैं, ठीक है, arts, commerce, medical, non medical से CS Course ज्वाइन कर सकते हैं आफ्टर पास प्लस टू, ठीक है। There is no minimum passing percentage in twelfth. आपने प्लस टू में कितने परसेंट आपके आए थे कोई मैटर नहीं करता, यहाँ पर आपको सी एस डब्ल्यू टी का फॉर्म फिल कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, जो सी एस डब्ल्यू टी के एग्जाम में साल में चार बार होते हैं। सी एस डब्ल्यू टी के एग्जाम आपके चार साल में चार बार होते हैं, एक जनवरी, मई, July एंड नवंबर, ठीक है जी। साल में चार बार होते हैं, किसी भी टाइम आप क्या है रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो और अपेयर हो सकते हो एग्जाम के लिए, ठीक है, साल में चार बार। सी एस डब्ल्यू टी की अगर हम रजिस्ट्रेशन फीस की बात करें, सी एस डब्ल्यू टी की रजिस्ट्रेशन फीस जो होती है वो सिर्फ वन थाउजेंड रुपीज़ होती है। वन थाउजेंड रुपीज़ होती है आपको। इसमें, इसमें इसके अलावा आपको कोई एग्जामिनेशन फीस वगैरह फिल नहीं करनी पड़ती। जैसे सी एस फाउंडेशन में पहले होता था, आपको रजिस्ट्रेशन करवानी होती थी, फिर उसके बाद बारह सौ रुपये एग्जामिनेशन फीस भी भरनी होती थी। बट अब इंस्टीट्यूट ने सिर्फ वन थाउजेंड रुपीज़ फीस रखी है, इसी में ही आपका सब कुछ है। बट आपको हार्ड कॉपी नोट्स वगैरह नहीं मिलेंगे, आप सीधा ही एग्जाम में अपेयर हो जाओगे वन थाउजेंड फीस के साथ, दैट्स इट. इसके अलावा आपको एक नया एक पैसा नहीं देना है, कुछ नहीं पे करना, ठीक है जी। तो अगर हम बात करें, ये जो फीस है वन थाउजेंड रुपीज़, ये वन टाइम के लिए है, वन टाइम के लिए। अभी आपने रजिस्ट्रेशन करवाई, एग्जाम दिए या एग्जाम में नहीं बैठे चाहे तो दोबारा आपको one thousand rupees registration fees pay करनी होगी, ठीक है जी। और जैसे मैंने आपको बोला कि हार्ड कॉपी नोट्स वगैरह कुछ नहीं मिलेंगे, सिर्फ आपको सॉफ्ट कॉपी नोट्स हैं, वो आप आई सी एस आई की वेबसाइट से जाके सी एस डब्ल्यू टी के पैनल में जाके कॉर्नर में जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। अगर आप वहाँ पे नहीं भी जाना चाहते, बहुत ही अच्छे तरीके से हमारे KCC TUTORIALS की प्ले स्टोर की ऐप में आपको बहुत अच्छे तरीके से सभी hard copy, soft copy notes, आपके MCQ test series, video lectures, कुछ वीडियो लेक्चर्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे। अगर आप कंप्लीट बाय करना चाहते हैं तो ऊपर दिए गए नंबर पर आप व्हाट्सएप या कॉल करके पूछ सकते हो। डायरेक्टली बाय करना चाहते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, वहां से आप बाय भी कर सकते हैं, ठीक है जी। अब आते हैं जी mode of C S W T exam. C S W T का जो नवंबर 21 तक का एग्जाम है ये कंफर्म है। नवंबर 21 एग्जाम तक के जो पेपर है वो ऑनलाइन प्रॉक्टर्ड मोड में ही होंगे। ऑनलाइन प्रॉक्टर्ड मोड का मतलब क्या होता है, घर बैठे आपके एग्जाम होंगे, घर बैठे आपके एग्जाम होंगे, आपके कंप्यूटर, लैपटॉप, ठीक है, आपके वेबकैम के थ्रू आपके स्क्रीन जो है इंस्टीट्यूट के पास जाएगी, सॉफ्टवेयर में आपको भी दिखाई देगा कि आप जहाँ पर बैठे हो, जिस कमरे में बैठे हो वहाँ पर शांति होनी चाहिए, किस तरीके का शोर शराबा नहीं होना चाहिए, वो उस, उस रूम में बैठ के आप क्या है एग्जाम दे सकते हैं, ठीक है जी। सी एस डब्ल्यू टी का जो एग्जाम पैटर्न है, कहते हैं जो सी एस डब्ल्यू टी के सभी एग्जाम हैं, मतलब चार पेपर होते हैं, चार सब्जेक्ट होते हैं, इन चारों के चारों एमसीक्यू बेस्ड होते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बेस्ड होते हैं, और स्टूडेंट को दो घंटे मिलते हैं, 120 मिनट मिलते हैं। 120 मिनट में 140 क्वेश्चन, 120 मिनट्स में 140 क्वेश्चन करने होते हैं। क्या सर हो जाते हैं? बिल्कुल सर, बड़े आराम से हो जाते हैं, बच्चे क्लियर करते ही हैं, ठीक है। हमारे लास्ट रिजल्ट की अगर बात करूं, हमारे कम से कम पाँच से छः बच्चों के 180 प्लस मार्क्स हैं, 180 प्लस मार्क्स हैं, मतलब 90% प्लस है, तो मतलब बहुत ही अच्छा रिजल्ट है सी एस डब्ल्यू टी में। सबसे बड़ी बात बता दूं कि रैंक नहीं आते, रैंक नहीं आते सी एस डब्ल्यू टी में, ठीक है जी। और सबसे बड़ी बात क्या है, यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग नहीं है। C S W T exam में किसी तरीके की कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है जी। रॉन्ग आंसर के लिए मतलब क्या है, जितने भी आंसर आप देना चाहो आप दे सकते हो, सही के लिए आपको मार्क्स मिल जाएंगे, रॉन्ग के लिए जीरो हो जाएंगे, that's it, ठीक है। और जैसे मैंने आपको बोला कि ऑनलाइन प्रॉक्टर्ड मोड में, ऑनलाइन प्रॉक्टर्ड मोड में आप एग्जाम दे सकते हो और उसके लिए आपको किसी कहते हैं, then, uh, if you have laptop then you have no need to, you have need to have any additional equipment, sorry आपको एडिशनल इक्विपमेंट की जरूरत नहीं है। But if you have desktop then you need to have webcam and microphone as well as, ठीक है ना। आपको हेडफोन की भी जरूरत है then, और आपको किस चीज़ की जरूरत है साथ में, वेबकैम की जरूरत है अगर आप डेस्कटॉप कंप्यूटर है। अगर पीसी लैपटॉप से हो, लैपटॉप में आपको पता है वेबकैम लगा होता है, स्पीकर उसी में ही होता है, तो वहाँ पर आपको किसी तरीके की कोई डिवाइस अलग से एक्सटर्नल डिवाइसेस की जरूरत नहीं है, ठीक है जी। और एग्जाम जो है क्लियरली एक बात सुन लीजिए ध्यान से, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन बच्चों का क्वेश्चन आता है, कमेंट्स आते हैं कि सर मोबाइल पे दे सकते हैं? बिल्कुल नहीं दे सकते बच्चों, ये कोई मजाक थोड़ी ना हो रहा है, मोबाइल पे दे सकते हैं। आप खुद सीरियसली सोचिए कि इतना सी एस जैसा कोर्स है, ठीक है, प्रोफेशनल कोर्स चल रहा है, कॉमर्स लाइन का एक लीडिंग कोर्स चल रहा है, और आप लोग सोच रहे हो कि मोबाइल पे ये कोर्स हो जाएगा। आप खुद आइडिया लगाइए, कॉमन सेंस लगाइए ना, ये चीज़ इस तरीके के क्वेश्चन बिल्कुल ही इरेलीवेंट मत किया कीजिए, अपने दिमाग से ही निकाल दीजिए कीजिए। तो एक चीज़ क्लियर कर लीजिए, मोबाइल पे नहीं हो सकते एग्जाम, ठीक है जी, मोबाइल पे नहीं होंगे। अब रजिस्ट्रेशन की जो लास्ट डेट है वो कौन सी है? नवंबर के लिए जो बच्चे नवंबर 21 में अपीयर होना चाहते हैं उनके लिए 15 अक्टूबर है, और जो बच्चे जनवरी 2022 में अपीयर होना चाहते हैं तो 15 अक्टूबर के बाद, 15 अक्टूबर के बाद आप फिल कर सकते हो। कब तक फिल कर सकते हो? सोलह, पंद्रह दिसंबर तक, ठीक है। और मई 22 के लिए 15 अप्रैल होगी, ठीक है, और then उसके नेक्स्ट के लिए 15 जून होगी, जुलाई के लिए 15 जून हो जाएगी, ठीक है जी। जैसे कि अभी आपको पता होगा नवंबर 20 तक का, नवंबर 21 तक का एक चीज़ क्लियर है कि जो करंट अफेयर होता था पहले, करंट अफेयर, करंट अफेयर के साथ वाइवा का एग्जाम होता था, ठीक है। अब क्या हो चुका है, वाइवा का एग्जाम कैंसिल हो चुका है नवंबर 21 तक का। उसके साथ एक प्रेजेंटेशन एंड कम्युनिकेशन स्किल जोड़ दिया गया है 30 मार्क्स का, प्रेजेंटेशन एंड कम्युनिकेशन स्किल जोड़ दिया गया है, ठीक है। प्रेजेंटेशन एंड कम्युनिकेशन स्किल में ऑलमोस्ट सारे वही चैप्टर हैं जो आपके पेपर वन, पेपर वन में बिजनेस कम्युनिकेशन में है, ठीक है जी। अब पेपर सब्जेक्ट कौन कौन से होते हैं, सिलेबस कौन कौन सा होता है। पहला पेपर हमारा होता है सी एस डब्ल्यू टी में चार सब्जेक्ट्स हैं, चारों एम सी क्यू बेस्ड हैं। पहला सब्जेक्ट होता है बिजनेस कम्युनिकेशन, दूसरा होता है legal aptitude and logical reasoning, तीसरा होता है हमारा इकोनॉमिक एंड बिजनेस एनवायरनमेंट, चौथा हमारा होता है current affair and presentation and communication skill. चारों सब्जेक्ट 50-50 नंबर के होते हैं, 200 मार्क्स का टोटल है। 200 में से आपको 100 मार्क्स चाहिए सी एस डब्ल्यू टी का एग्जाम क्लियर करने के लिए। C S W T course को क्लियर करने के लिए आपको कितने नंबर चाहिए?
सौ नंबर चाहिए और कम से कम हर सब्जेक्ट में फोर्टी परसेंट आना चाहिए, मतलब पचास में से बीस नंबर आपको कम से कम चाहिए आपको सी एस डब्ल्यू टी का लेवल क्लियर करने के लिए। ठीक है बच्चों, ठीक है सर। अब आते हैं बच्चों हमारी सेकंड स्टेज के ऊपर। सेकंड स्टेज मतलब C S executive. C S executive पहले हम बात करेंगे डायरेक्ट एंट्री के लिए। जो बच्चे डायरेक्ट एंट्री से, जो बच्चे डायरेक्ट एंट्री से सी एस एग्जीक्यूटिव करना चाहते हैं, डायरेक्ट एंट्री मतलब कुछ, कुछ कैटेगरीज है जहां पर आपको C S W T exam हो जाएगा, कुछ कैटेगरीज हैं जहां पर आपको सी एस डब्ल्यू टी के एग्जाम देने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। वो कौन कौन सी कैटेगरी है, कौन कौन से सिचुएशंस हैं। पहला ग्रेजुएशन, अगर आप ग्रेजुएट हो किसी भी स्ट्रीम से, arts, commerce, medical, non medical, किसी भी स्ट्रीम से हो, बट आपके एग्जाम में रिजल्ट आपका एग्रीगेट सभी सेमेस्टर में आपके पचास परसेंट कम से कम होने चाहिए। पचास परसेंट अगर आप कम से कम आपके स्कोर हैं तो आप सी एस डब्ल्यू टी से आपके छुटकारा मिल जाएगा, मतलब आपकी डायरेक्ट एंट्री हो जाएगी एग्जीक्यूटिव में। दूसरा, पोस्ट ग्रेजुएट हो किसी भी स्ट्रीम से। तीसरा, आप सी ए फाइनल पास हो। चौथा, C M A final pass student हो। ये चार तरीके की कैटेगरी के स्टूडेंट्स को क्या देने की जरूरत नहीं है, सी एस डब्ल्यू टी के एग्जाम देने की जरूरत नहीं है। ठीक है जी। अब आगे बात करें सी एस डब्ल्यू टी के सिलेबस की। C S W T, sorry, C S executive के सिलेबस की। सी एस एग्जीक्यूटिव में बच्चों चार, चार चार पेपर के दो ग्रुप होते हैं। पहला ग्रुप जो है, पहला ग्रुप उसमें चार पेपर है, उसमें पहला पेपर है J I G L, jurisprudence interpretation and general law. दूसरा पेपर होता है कंपनी लॉ। तीसरा पेपर होता है setting up of business entity and closure, that is S B E C. चौथा होता है टैक्स लॉ। इन चारों में से जो पेपर नंबर चार है tax law, tax law MCQ base है, बाकी सब्जेक्टिव है। और जो टैक्स लॉ होता है, टैक्स लॉ जो एमसीक्यू बेस्ड है वो आपका उसमें हर रॉन्ग आंसर के लिए आपको पॉइंट टू फाइव मार्क्स कटेंगे आपके। मतलब अगर आपने रॉन्ग आंसर दिया, जो एक नंबर का क्वेश्चन था वो तो गए गए, उसके साथ साथ पॉइंट टू फाइव और कटेंगे। ठीक है जी। तो पहला ग्रुप सौ सौ नंबर के चार पेपर हैं, चार नंबर, चार कितने हो गए, चार सौ नंबर के, आपको फिफ्टी परसेंट एग्रीगेट चाहिए और हर सब्जेक्ट में चालीस नंबर चाहिए कम से कम पहला ग्रुप क्लियर करने के लिए। अब उसके बाद अगर हम बात करें दूसरे ग्रुप की, दूसरे ग्रुप में जो है चार पेपर है। पहला पेपर है C M A, corporate and management accounting, ये भी एमसीक्यू बेस्ड है। पेपर नंबर सिक्स है security laws and capital market. Paper number seven है E B C L, economic business and commercial law. Paper number eight है फाइनेंशियल एंड स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट। अब ग्रुप टू में अगर बात करें, पेपर नंबर फाइव और पेपर नंबर एट एमसीक्यू बेस्ड है, पेपर नंबर सिक्स और सेवन सब्जेक्टिव है। ठीक है, पैटर्न वही है कि आपको फोर्टी परसेंट कम से कम हर सब्जेक्ट में चाहिए, फिफ्टी परसेंट एग्रीगेट चाहिए ग्रुप को क्लियर करने के लिए। अगर आप बहुत ग्रुप इकट्ठे अटेम्प्ट करते हो तो आपको दोनों ग्रुप अगर आप इकट्ठे देते हो तो आपके कुल मिला के आठ सौ, चार सौ प्लस चार सौ, आठ सौ, आठ सौ में से आपको चार सौ नंबर चाहिए पूरा सी एस एग्जीक्यूटिव का लेवल क्लियर करने के लिए। इसमें आपको बहुत ग्रुप देने से फायदा ये हो जाता है कि आप अगर एक ग्रुप में ज़्यादा आ गए हैं तो वो दूसरे ग्रुप में कंपनसेट हो जाएंगे। ठीक है जी।
अब सी एस एग्जीक्यूटिव का एग्जाम पैटर्न जैसे मैंने आपको बताया, तीन पेपर एमसीक्यू बेस्ड है, टैक्स लॉ, सीएमए और एफएसएम। ये आपके क्या है, एमसीक्यू बेस्ड है, बाकी सब्जेक्टिव होते हैं, बाकी सब्जेक्टिव होते हैं, ठीक है जी। और बाकी सब्जेक्टिव में सिर्फ ऑब्जेक्टिव एमसीक्यू बेस्ड कौन सा है, paper number four, five and eight, ठीक है जी। मोड, मोड कहाँ पे होगा, मतलब एग्जाम कहाँ पे होंगे, ऑफलाइन मोड में होंगे, जैसे आपके बाकी एग्जाम होते हैं वैसे ही सी एस एग्जीक्यूटिव के होने वाले हैं, ठीक है। जैसे आपको पता है सेंटर अलॉट होता है, आपने एक सेंटर सेलेक्ट किया, आपने कहा मान लीजिए हम लुधियाना पंजाब से बिलोंग करते हैं, तो लुधियाना पंजाब सेलेक्ट किया, ठीक है। तो लुधियाना पंजाब में यहाँ पर मॉडल टाउन में अपना एक कॉलेज है, वहाँ पर सेंटर बनता है, तो वहाँ पर आप, आपको रोल नंबर बताया जाएगा कि रोल नंबर में ये आपका रोल नंबर है और ये आपका इस कॉलेज में आपको आना है एग्जाम देने के लिए, ठीक है। तो उसके बाद रजिस्ट्रेशन फीस की बात करेंगे। सी एस एग्जीक्यूटिव की जो रजिस्ट्रेशन फीस है बच्चों कुल मिला के कैसे कैसे है, एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड जो रुपीज़ जो है रजिस्ट्रेशन फीस है, वन थाउजेंड रुपीज़ आपकी जो है प्री एग्जामिनेशन टेस्ट की फीस होती है और सिक्स हंड्रेड रुपीज़ ओडीओपी की वन डे ओरिएंटेशन प्रोग्राम की फीस होती है छः सौ रुपये। कुल मिला के होते हैं दस हज़ार एक सौ रुपये। और पाँच सौ रुपये आपके ऑप्शनल है, ये किस चीज़ के हैं, सी एस के जनरल है। सी एस जनरल सब्सक्रिप्शन अगर आप लेना चाहते हो, ये मर्जी आपकी, पाँच सौ रुपये अगर ये डाल देते हो तो दस हज़ार छः सौ रुपये हो जाते हैं, ठीक है, दस हज़ार छः सौ रुपये हो जाते हैं। अब डायरेक्ट एंट्री में आपको इसके साथ एक और खर्चा पे करना होता है सी एस डब्ल्यू टी की एग्जाम्पशन फीस का। सी एस डब्ल्यू टी की एग्जाम्पशन फीस डायरेक्ट एंट्री वाले अगर आप स्टूडेंट हो, अगर आप डायरेक्ट एंट्री वाले स्टूडेंट हो, एग्जीक्यूटिव में आए हो, तो आपको पाँच हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे करना होता है, मतलब आपको पंद्रह हज़ार एक सौ रुपये पे करना होगा, fifteen thousand one hundred rupees pay करना होगा। और अगर आप सी एस डब्ल्यू टी के बाद एग्जीक्यूटिव में आए हो तो आपको दस हज़ार एक सौ ही पे करना है, जितना आपको शो कर रहा है यहाँ पर, ठीक है जी। उसके बाद बच्चों बात करते हैं C S professional. C S professional में बच्चों तीन तीन पेपर के आपके तीन ग्रुप होंगे, तीन तीन पेपर के तीन ग्रुप होंगे, पासिंग क्राइटेरिया वही है, पर सब्जेक्ट सारे सब्जेक्टिव होंगे। सौ सौ नंबर का तीन पेपर तीन सौ नंबर का हो गया, फोर्टी परसेंट आपको मतलब चालीस नंबर हर पेपर में चाहिए, तीन सौ में से आपको कितने नंबर चाहिए, डेढ़ सौ नंबर चाहिए, वन फिफ्टी नंबर चाहिए, पूरा एग्जीक्यूटिव का एक ग्रुप क्लियर करने, फाइनल का एक ग्रुप क्लियर करने के लिए, ठीक है जी। अगर आप दो ग्रुप देना चाहते हो तो मतलब क्या है आपका हर ग्रुप में वन फिफ्टी, वन फिफ्टी चाहिए आपको। अगर आप तीनों ग्रुप देते हो फिर आपको फायदा होगा, कंपनसेट आपके मार्क्स हो सकते, हो सकते हैं, जैसे एग्जीक्यूटिव में बहुत ग्रुप में बात हमने करी, ठीक है जी। ये आपके सब्जेक्ट हैं जी प्रोफेशनल के, ग्रुप वन, मॉड्यूल वन के, मॉड्यूल टू के और मॉड्यूल थ्री के। और मॉड्यूल थ्री में आपको ये जो पेपर नंबर वन, नाइन है, ये इलेक्टिव पेपर होता है, इलेक्टिव मतलब ऑप्शनल है। इनमें से जो आपको ये ऑप्शंस दी गई हैं इनमें से आप कोई भी सब्जेक्ट चूज कर सकते हो, ठीक है। और ओपन बुक होता है, सबसे बड़ी बात है ये ओपन बुक पेपर होता है, मतलब बुक मिलती है आपको, किताब मिलेगी, आप जितनी मर्जी नोट्स लेके जा सकते हो, ठीक है। और वहाँ पर उसमें से बुक ओपन करके अपेयर हो सकते हो एग्जाम में, मतलब पेपर दे सकते हो, जी हाँ, ठीक है जी।
उसके बाद प्रोफेशनल की रजिस्ट्रेशन फीस कितनी है? सी एस प्रोफेशनल की जो रजिस्ट्रेशन फीस है बारह हज़ार रुपये रजिस्ट्रेशन फीस है, प्लस एक हज़ार रुपये प्री एग्जामिनेशन टेस्ट की है। कुल मिला के थर्टीन थाउजेंड रुपीज़ आपको रजिस्ट्रेशन फीस पे करनी होती है सी एस प्रोफेशनल कोर्स की। ठीक है जी। अब मोड, मोड है, मैंने आपको बोला कि मोड जो है सी एस प्रोफेशनल का जो मोड ऑफ एग्जाम होता है वो क्या होता है, सब्जेक्टिव होता है। ठीक है जी, सब्जेक्टिव होता है और सेंटर अलॉट होता है। जैसे एग्जीक्यूटिव में आपको सेंटर अलॉट होता है, वैसे ही प्रोफेशनल में सेंटर अलॉट होता है। ठीक है जी। उसके बाद बात करते हैं टोटल कॉस्ट कितनी आ जाती है इस कोर्स में। आपको सीएस के लिए टोटल कॉस्ट कितनी आ जाती है। जैसे मैंने आपको बोला कि सी एस डब्ल्यू टी के अगर आप प्लस टू के पास हो, प्लस टू बेस हो स्टूडेंट, तो आपको one thousand rupees, one thousand rupees आपका क्या है सी एस डब्ल्यू टी का चाहिए, खर्चा हो गया। दूसरा एग्जीक्यूटिव का रजिस्ट्रेशन चार्जेस कितना हो गया, दस हज़ार एक सौ रुपये हो गया। ठीक है, plus C S examination fees, executive की एग्जामिनेशन फीस बारह सौ पर ग्रुप की है, दो ग्रुप की चौबीस सौ रुपये हो गई। ठीक है, और प्रोफेशनल की फीस कितनी, थर्टीन थाउजेंड, और प्रोफेशनल की एग्जामिनेशन फीस कितनी होगी, बारह सौ इंटू तीन, छत्तीस सौ रुपये। तो कुल मिला के थर्टी थाउजेंड वन हंड्रेड हो जाएगी, थर्टी थाउजेंड वन हंड्रेड हो जाएगी। अगर आप डायरेक्ट एंट्री के थ्रू हो तो आपकी सी एस डब्ल्यू टी के हज़ार रुपये की फीस बच जाएगी और सी एस डब्ल्यू टी की एग्जामिनेशन फीस लग जाएगी पाँच हज़ार रुपये की, मतलब उस केस में आपका चार हज़ार रुपये का खर्चा बढ़ जाएगा, चौंतीस हज़ार एक सौ रुपये हो जाएगी। ठीक है जी, ये आपका टोटल खर्चा होगा रजिस्ट्रेशन का, एग्जामिनेशन फीस का, अगर आप पहली पहली ग्रुप में, पहले पहले अटेम्प्ट में पास होते जाते हो। ठीक है, इसमें आप किसी तरीके की कोई कोचिंग फीस, किसी तरीके की अगर आप आउटसाइडर बुक्स वगैरह लेते हो उसका कॉस्ट नहीं जुड़ रहा है, ये मैं वो खर्चा बोल रहा हूँ जो क्या है इंस्टीट्यूट को आपको पे करना है। ठीक है, इसके बाद, इसके बाद इस Video में और बात करते हैं कि एग्जाम्पशन फीस कितनी मिल सकती है। मतलब क्या है, जो बच्चे, जो बच्चे कुछ स्पेसिफिक कैटेगरी से हैं, जैसे कि एससी या एसटी कैटेगरी से हो अगर आप, तो आपका फिफ्टी परसेंट फीस एग्जाम्प्ट हो जाएगा, चाहे वो एग्जाम फीस है चाहे आपका रजिस्ट्रेशन फीस है। अगर आप फिजिकली कोई हैंडीकैप बच्चा है, फिफ्टी परसेंट माफ है, अ, अ, माफ है। वॉर या विडो ऑफ मार्टिर्स या डिफेंस सर्विस पर्सनल से बिलोंग करता है या परमानेंट डिसेबिलिटी है, उसकी सौ परसेंट माफ है। और सर्विंग और retired personnel of defence services या पैरामिलिट्री फोर्स की है फिफ्टी परसेंट है। आईसीएसआई का स्टाफ है या वार्ड है या स्पाउस है आईसीएसआई स्टाफ का, तो सेवेंटी फाइव परसेंट फीस माफ है। और आईसीएलएस ऑफिसर है या officer and staff of MCA और एफिलिएटेड ऑफिसेज है तो हंड्रेड परसेंट माफ है। Student from the northern region है, अंडमान निकोबार आइलैंड, लक्षद्वीप और हिमाचल प्रदेश से है तो पचास परसेंट फीस माफ है। और या फिर UT area of J and K, Jammu and Kashmir से या लद्दाख से है तो हंड्रेड परसेंट फीस माफ है। ठीक है जी, तो ये आपकी एग्जाम्पशन फीस हो गई कि कौन कौन सी कैटेगरी में आपको सीएस की फीस जो है आपकी एग्जाम्प्ट हो सकती है। उसके बाद बच्चों हम बात करते हैं सीएस का ट्रेनिंग स्ट्रक्चर। सबसे इंपॉर्टेंट जो होता है कि मतलब ड्यूरेशन, आपको सीएस करने के दौरान ड्यूरेशन कितना लगेगा। अब अगर आप बात करो कुल मिला के अगर कंसीडर करो तो आपको तीन साल के करीब लग जाते हैं। अब वो कैसे होते हैं, अब देखिए पहले ट्रेनिंग की बात करते हैं, उसके साथ आपको पता लग जाएगा कि तीन साल मैं किस बे-, बेस पे किस लॉजिक पे बोल रहा हूँ। अब देखिए कहते जो स्टूडेंट है जो CS Course कर रहे हैं उनको नए ट्रेनिंग स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग 21 मंथ की ट्रेनिंग करनी होती है। पहले क्या है, आपको EDEP, EDP executive development programme करना होगा एक महीने का, जिसका ड्यूरेशन एक महीने का है after passing of executive examination. Executive programme clear करने के बाद, एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम क्लियर करने के बाद आपको क्या है, एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम क्लियर करने के बाद आपको क्लियर, एक महीने की पहले क्या करना है, ईडीपी करनी है। Then आपकी 21 मंथ्स की practical training of 21 month after completion of executive development programme, ठीक है जी, आपकी ट्रेनिंग शुरू होगी। अगर आप पूरी ट्रेनिंग के बारे में कंप्लीट अच्छे से जानकारी स्टेप बाय स्टेप जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में Video का लिंक दिया होगा, जिसमें आपको कंप्लीट जानकारी ट्रेनिंग के बारे में मिल जाएगी कि कितनी छुट्टियां ले सकते हो, कितना आपको स्टाइपेंड मिलता है, सब कुछ ए टू जेड आपको उस Video में मिल जाएगा, ठीक है जी। और आप ट्रेनिंग कहाँ पर कर सकते हो, एक सी एस इन प्रैक्टिस के पास कर सकते हो जो क्या है फुल टाइम प्रैक्टिस में है, या फिर एक फर्म जिसमें क्या है CS under the CS in whole time practice fulfilling the criteria as, जैसे मैंने आपको बोला कि अगर आप कंप्लीट, अगर आप कंप्लीट जानकारी लेना चाहते हो डिस्क्रिप्शन में लिंक देख लीजिएगा, उसमें आपको सब कुछ पता लग जाएगा ट्रेनिंग कोर्स के बारे में, ठीक है जी। स्कोप ऑफ सीएस, अब देखिए कहते हैं CS is the backbone of the company, he has to perform multiple, multiple task in a company. A CS may also start his own practice. A CS is eligible to perform secretarial audit under section 204 of the Companies Act 2013। मतलब क्या है, आप सीएस बनने के बाद, सीएस बनने के बाद अगर आप जॉब करना चाहते हो जॉब कर सकते हो, अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हो, अपना ऑफिस खोलना चाहते हो, उसमें आप प्रैक्टिस कर सकते हो, जैसे कि सीए की, सीएमए की, वकील की, ठीक है, एडवोकेट्स वगैरह की अपना प्रैक्टिस होती है, वैसे ही आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो सीएस बनने के बाद, ठीक है जी। जैसे हमने बात करा कि आप क्या है, बहुत सारे टास्क परफॉर्म कर सकते हो सीएस में। सीएस की आपको जो लीगल, लीगल मैटर्स होते हैं उसमें बहुत ज़्यादा बड़ा रोल होता है सीएस का, ठीक है ना, कंपनी की गवर्नेंस में, ठीक है, उसमें सीएस का एक बहुत बड़ा रोल होता है। लीगली जो मैटर्स होते हैं, लीगल मैटर्स होते हैं, उसमें बहुत अच्छे से अपना बहुत सिस्टमेटिकल वे में सीएस का रोल होता है, ठीक है। और सेक्रेटेरियल ऑडिट भी किया जा सकता है सीएस द्वारा। तो ये हमारा था सीएस के स्कोप। स्कोप मतलब कहाँ पे आप जॉब भी कर सकते हो, जॉब करना चाहते हो किसी कंपनी में as a CS full time CS भी ज्वाइन कर सकते हो, या फिर अपना प्रैक्टिस, अपना ऑफिस खोलना चाहते हो, अपना ऑफिस भी स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है जी। उसके अलावा, इसके अलावा अगर आप, अब आप सोच रहे हो कि क्लासेस, अब CS Course की जो कोचिंग है आपको किस तरीके से, पढ़ाई किस तरीके से करनी है, पढ़ाई करने के लिए बच्चों आपके पास दो ऑप्शंस होते हैं अगर आप कोई भी कोर्स ज्वाइन करते हैं तो। एक होता है आपके पास सेल्फ स्टडी। सेल्फ स्टडी में आपको बिल्कुल कर सकते हो, इसमें कोई दो राय नहीं है कि सेल्फ स्टडी हो सकती है कि नहीं हो सकती, बिल्कुल हो सकती है, क्यों नहीं हो सकती, ठीक है। तो उसके लिए आपको इंस्टीट्यूट की तरफ से बुक्स मिलती हैं, ICSI की तरफ से जब आप रजिस्ट्रेशन करवाते हो, आईसीएसआई की तरफ से बुक्स मिलती हैं, वहाँ से आप पढ़ सकते हो। उनके ही पास्ट एग्जामिनेशन क्वेश्चंस होते हैं, उसकी प्रैक्टिस के लिए आप वहाँ पर आईसीएसआई की वेबसाइट पे ही दिए होते हैं पास्ट एग्जामिनेशन क्वेश्चन, उससे आप प्रैक्टिस कर सकते हो, आप अपना असेसमेंट कर सकते हो, ठीक है। उसके अलावा, उसके अलावा अगर आप outsider free of cost information लेना चाहते हैं, हमारे KCC TUTORIALS की ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं। वहाँ पर आपको कुछ का, काफ़ी कुछ कंटेंट जो है फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा, जिसमें सी एस डबल टी के, सी एस डबल स्पेशली अगर सी एस डबल टी की बात करूँ पहले और एग्जीक्यूटिव की बात करूँ तो सी एस डबल टी में आपको हमारे free of cost M C Q मिल जाएंगे, वहाँ पर पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे सभी सब्जेक्ट्स के, चारों सब्जेक्ट्स के फ्री ऑफ कॉस्ट कुछ आपके वीडियो लेक्चर्स मिल जाएंगे। अगर आप पूरी क्लासेस बाय करना चाहते हैं तो क्लासेस भी बाय कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आप hundred percent live, live session join करना चाहते हैं तो लाइव सेशन भी ज्वाइन कर सकते हैं, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइसेस पे है, ठीक है। और एग्जीक्यूटिव की अगर बात करें, एग्जीक्यूटिव के भी कुछ सब्जेक्ट्स के जो नोट्स हैं, बुक्स हैं, आपको पूरी कंप्लीट आपको हमारे KCC TUTORIALS की ऐप में मिल जाएंगे, वहाँ पर आपको बहुत अच्छे से मिल जाएंगी, ठीक है। और क्लासेस अगर बाय करना चाहते हैं उसके लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, डायरेक्टली बाय कर सकते हैं, या फिर ऊपर दिए गए स्क्रीन पे जो आपको नंबर दिखाई दे रहा है उस पर आप कॉल करके या व्हाट्सएप करके पूछ सकते हैं। तो मतलब क्या है यहाँ पे प्रिपरेशन। अब लेवल ऑफ डिफिकल्टी अगर आप सोचो कि यहाँ पर लेवल ऑफ डिफिकल्टी कितना है, प्लस टू से कितना डिफिकल्ट है या ग्रेजुएशन से कितना डिफिकल्ट है, बच्चों यहाँ पे डिफिकल्टी लेवल का कोई सवाल नहीं होता। डिफिकल्टी लेवल का इतना ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन नहीं होता, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि कंसिस्टेंसी। यहाँ पे आपको अच्छे तरीके से रेगुलर स्टडी करनी होती है, रेगुलर स्टडी करनी होती है और आपको लेवल के हिसाब से, लेवल के हिसाब से। और एक चीज़ सबसे बच्चे मैं आपको लाइफ टाइम एक गाइडेंस दूंगा आपको, ठीक है, कि आप ज़्यादा इधर उधर इधर उधर बहुत ज़्यादा पूछने से अच्छा अगर आप वाकई सीएस बनना चाहते हो, आप ड्रीम है आपका, सपना है सीएस बनने का, तो आप उसको सीरियसली डेडिकेटेड होके लग जाइए पढ़ने के लिए। बहुत ज़्यादा इधर उधर क्वेश्चन पूछते रहोगे, क्वेश्चन पूछते रहोगे और ज़्यादा कंफ्यूज कर लोगे अपने आप को। तो अगर आप वाकई सीएस बनना चाहते हो तो शुरू कर लीजिए, ये बहुत ही अच्छा कोर्स है, ठीक है। एक आप कह सकते हो आपकी लाइफ सेट हो जाएगी, आपकी लाइफ सेट हो जाएगी ये कोर्स करने के बाद। आपको इधर उधर झांकने की, इधर उधर देखने की, सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। अदरवाइज वेस्ट करने के लिए हमारे पास टाइम ही और है क्या, और ना टाइम को वेस्ट करने के लिए हमारे पास कोई चीज़ है तो वो है टाइम। सबसे कीमती भी टाइम ही है हमारे पास। टाइम गुजर गया तो वो वापस नहीं आएगा, ठीक है बच्चों। इसके अलावा अगर आपको किसी तरीके की कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए, कोई आपको क्वेरीज है, डाउट है, तो आपको कमेंट बॉक्स में जाके बच्चों, कमेंट बॉक्स में जाके पूछ सकते हैं, ठीक है। मेरे ख्याल से आपके सभी क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर इसी Video में अभी तक आपको मिल गया होगा, अगर अभी तक आप Video में बने हुए हैं, ठीक है बच्चों। और Video अगर आपको यूजफुल लगी तो Video को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। अगर आप ये जो कोर्स कंटेंट है ये मैं कहाँ से पढ़ा रहा हूँ, ये हमारी KCC TUTORIALS की वेबसाइट से पढ़ा रहा हूँ, W W dot K C C tutorial।
डॉट कॉम से आपको बता रहा हूँ। ये इन्फॉर्मेशन आप क्या है डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, वहाँ से भी आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। अगर आप किसी Video शेयर करना चाहते हैं, Video भी शेयर कर सकते हैं अपने किसी दोस्त के साथ, ठीक है। और आप भी देखना चाहते हैं तो देख सकते हो। Thank you बच्चों, आज के लिए इतना ही, गुड बाय।